हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Work में। आज जो मैं टॉपिक लेकर आया हूँ वो है चेयर्स के बारे में। राफ्ट में जो हम लोग चेयर प्लेस करते हैं मेजर ब्रिज में, ओके ध्यान रखना, मेजर ब्रिज में हम लोग जो चेयर प्लेस करते हैं तो वो कैसे प्लेस करते हैं, उस पर जो हमारा जो हॉन्च बार प्लेस होता है, जैसे हमारा दो साइड होता है ना, अर्थ फेस और अदर फेस, इन दोनों साइड से जो हमारा जो हॉन्च बार आता है वो किस तरीके से हम लोग प्लेस करते हैं चेयर पे, चेयर का हम लोग डायमेंशंस कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसकी लंबाई, उसकी चौड़ाई, उसका एल जो रहता है उसका लंबाई कितना होगा, ये सब हम लोग कैसे डिटरमाइन करते हैं। आज मैं इस टॉपिक में उसका प्लेसिंग सब कुछ ए टू जेड राफ्ट के चेयर के बारे में ए टू जेड बात करेंगे। वो अपना चेयर किस तरीके से लगाते हैं कि जिससे हमारा कंजेशन ना हो वर्टिकल बार इरेक्ट करने में, उन सारे चीज़ों के बारे में हम लोग कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। सो इस चैनल पे बने रहना, इस चैनल को ज़रूर से लाइक करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, और उसके बगल में एक नोटिफिकेशन बेल बनेगा उसको भी ऑन कर लेना, और इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना। और मेरी गारंटी है कि इस वीडियो को आप देखने के बाद आप पूरी तरीके से आपको नॉलेज मिल जाएगा कि राफ्ट के चेयर को कैसे प्लेस करते हैं, कैसे उसका डायमेंशंस डिटरमाइन करते हैं, और वो भी ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकली वो साइट पे होते हुए दिखाऊंगा। सो ये देखो यहाँ पे क्या एक चीज़ है जो मैं आपको चाहता हूँ कि आप याद रखो, ओके। यहाँ पे दो बेंड दिखा रहा हूँ मैं आपको, वो दो बेंड मैं चाहता हूँ कि आपको ये याद रखना है। एक बेंड तो ये आपका सामने हो गया और उसके आगे 500 mm की लेंथ है, और दूसरी वाली जो है हमारी बेंड, दोस्तों आप इसको याद रखना, इन दोनों बेंड को मैं आगे यूज़ करूँगा आपको एक्सप्लेन करने में।
ये देखो दोस्तों, ये हमारे ब्रिज का ड्राइंग है जिसपे कि हम लोग काम कर रहे हैं। ये हमारा जो राफ्ट का जो लेंथ है, जो टोटल जो हमारा जो ब्रेथ है, ये हमारा 10.2 मीटर का है, और हमारी इसकी लंबाई, ये हमारी इसकी जो लंबाई है ये 13.15 मीटर की है। ये आप देख सकते हो, ये सामने इसकी, ये सामने इसकी लंबाई हो गई, और ये फ्रंट व्यू है। ये आप देख सकते हो ये सेक्शन बी भी ओके, ये फ्रंट व्यू है। ये हमारा, ये हमारा कंपोजिट गर्डर है। ये पहला गर्डर हो गया, ये दूसरा गर्डर हो गया, ये स्टील गर्डर है, और फिर उसके बाद एक और हम लोग जो डेक स्लैब बनाएंगे ये हमारा मिला के कंपोजिट गर्डर हो जाता है। ये हमारा थर्ड लाइन हो गया और ये फोर्थ लाइन इधर आएगा। ये हमारा साइड व्यू है। आप ये देख सकते हो कि ये जो हमारा जो वॉल है, ये जो अर्थ फेस साइड है, ये जो अर्थ फिलिंग साइड है, और ये जो हमारा जो अदर फेस साइड है। अर्थ फिलिंग साइड पे क्या चीज़ ध्यान देने का है कि हमारा जो वॉल जो खड़ा होता है, यानी जो शाफ्ट खड़ा होता है, इसकी वॉल की जो लाइन रहती है ना बिल्कुल स्ट्रेट रहती है, और जो अदर फेस साइड की रहती है वो स्लोप में रहती है। आप देख सकते हो यहाँ पे डायमेंशनल डिफरेंस है। 1700 पे यहाँ पे वॉल इरेक्शन हमने शुरू किया है, ओके, एंड यहाँ पे एंड होते होते यहाँ पे 1 मीटर हो जाती है। ये हमारा क्या अब्यूटमेंट कैप हो गया, ये हमारा कैप हो गया, अब्यूटमेंट कैप, अब्यूटमेंट कैप यहाँ से ये इसकी ये बाउंड्री हो गई। ये हमारा इंस्पेक्शन प्लेटफॉर्म हो गया, ये हैंड रेल हो गया, ये हमारा लैडर हो गया, और फिर इसका ये हमारा ये हमारा पेडेस्टल हो गया, इस पर ये बियरिंग पैड हो गया, ये गर्डर हो गया, ये उसके बाद हमारा इस पर और कंपोजिट ये हमारा दूसरा जो हमारा डेक स्लैब बना है ये वो है। ओके फिर इसके बाद ये रेल वेल यहाँ पे रखा जाएगा। ये ऐसे हमारा फाइनल फाइनल लेयर यहाँ पे तैयार हो जाता है। ओके सो यहाँ पे ध्यान देने वाली ये चीज़ है ना कि हमारा फाइव मीटर का अलग से लेंथ दिया हुआ है और फिर इसके बाद ये हमारा वॉल यहाँ से शुरू है। ये सेवनटीन हंड्रेड की अपनी ब्रेथ हो गई और थर्टी फाइव हंड्रेड की अपनी एक और चौड़ाई हो गई। ये हमारे जो राफ्ट का जो कॉर्नर पॉइंट का जो हाइट है ये एट हंड्रेड है और फिर उसके बाद जो हमारा और जो टॉप जाता है वो नाइन हंड्रेड है। रॉक लेवल ए वन हमारा एक्चुअली क्या कभी भी जो भी कंस्ट्रक्शन होता है तो दो एब्यूटमेंट या दो पियर इस तरीके से कंस्ट्रक्शन होता है। तो दो एब्यूटमेंट का है तो rock level for A one A one पर ऑलरेडी हो चुका है, हम लोग ए टू पर वर्क कर रहे हैं। ए टू का रॉक लेवल कहाँ से स्टार्ट हो जा रहा है अपना four hundred two point four seven seven metre अपने मीन सी हाइट से। इतने लेवल से मतलब 402 तक जाएगा, ये 402 तक जाएगा, ये ऐसे दिया हुआ है, ओके। और ये हमारी हाइट हो गई 400, ये 4 मीटर तक हो गई हमारी ग्राउंड लेवल है यहाँ पे 404.43 मीटर, ये हमारी ग्राउंड लेवल दिया हुआ है यहाँ पे। और फिर इसके बाद चलो अब मैं आपको थ्योरेटिकली एक्सप्लेन करता हूँ। ये तो हमने आपको ड्राइंग दिखा दिया मैंने आपको, और फिर तो दोस्तों आप ये देख सकते हो कि ये वही फ्री स्केच है जो कि उस ड्राइंग में दिया हुआ था। यहाँ पे वही हमारा डायमेंशन है, 800 का इसका हाइट हो गया कॉर्नर का, 900 इसका टिल राफ्ट तक हो गया, I mean corner raft के कॉर्नर पॉइंट से अपना जो शाफ्ट जहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, ये जो अपना जो वॉल जहाँ से यानी ये शाफ्ट जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ तक ये 900 है। एंड फिर उसके बाद अपना राफ्ट का जो बॉटम सरफेस है वो 5 मीटर का है till shaft from earth face side. यहाँ पे लिख देता हूँ अर्थ फेस, अर्थ फेस हो गया ये अपना, और ये अपना अदर फेस हो गया, अदर फेस। सो अपना जो अर्थ फेस साइड है वो अपना 5 मीटर का है टिल वॉल, और फिर वॉल का जो अपना जो ब्रेथ है वो अपना 1700 है, इसकी हाइट भी अपनी 1700 है, 800 प्लस 900 इक्वल्स टू 1700। और फिर उसके बाद जो अपना वॉल से जो आखिरी कंक्रीट सरफेस तक जो अपना जो लेंथ है वो 3500 का है, यानी 3.5 मीटर का। बात आता है जब अपने चेयर का, तो एज it is जो मैंने बताया था ये 0.5 मीटर का इसका एल हो गया एक साइड का, और दूसरे साइड का भी 0.5 मीटर का एल हो गया। और फिर जब बात आती है इसकी हाइट की तो 1.55 मीटर हो गया, 1.6 मीटर इसकी चौड़ाई हो गई और 1.55 मीटर इसकी हाइट हो गई। ओके, ये कैसे मैंने डिटरमाइन किया है हाइट इसकी, मैं आपको इसका भी बताता हूँ। पहले सबसे पहली बात तो हमने जो राफ्ट, हमने जो चेयर जो यूज़ किया है, जो चेयर के लिए जो बार यूज़ किया है उसका डाया क्या है, तो उसका डाया है अपना 25 एम एम, 25 एम एम का डाया है इसका। फिर दूसरी चीज़ हम हमारी जो इसकी हाइट है 1.55 मीटर, ये कैसे आई, तो उसके लिए आपको डायग्राम उठा के देखना पड़ेगा कि आपकी जो राफ्ट की जो आपकी जो राफ्ट की जो मैक्सिमम हाइट है वो कितनी है। हमारे राफ्ट की मैक्सिमम हाइट हमें यहाँ पे पता है कि 800 प्लस 900 that is equals to 1700, 1700 M M है ये हमारी राफ्ट की हाइट, ठीक है। तो अभी जब हमारा 1700 का राफ्ट है तो हम इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे चेयर की हाइट, 1700 एम एम राफ्ट की हाइट है, ठीक है। तो हम सरिया बिछाएंगे जब भी तो ऐसे ही बिछाएंगे ना कि हमारा एक एल होगा यहाँ पे, एल होगा और वो इस तरीके से जाएगा, राइट। जो मेन बार होगा ये हमारा एल हो गया उसका इस तरीके से, और ये ऊपर उठेगा यहाँ पे आके, और डिस्ट्रीब्यूशन बार जो अपना जो इधर होता जाएगा, होता है ना ऑब्वियसली 90 डिग्री पे होता है। अगर हमारा मेन बार इस तरीके से अगर हॉरिजॉन्टली प्लेस हुआ है, एक डायरेक्शन प्लेस हुआ है तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में उसके ऑर्थोगोनली ऑर्थोगोनल ऑर्थोगोनल डायरेक्शन पे हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार प्लेस होगा। ओके सो ये हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार हो गया और ये वाला हमारा मेन बार हो गया, ठीक है? अभी ये मेन बार से हमारा ये कवर कितने का हो जाएगा? ये कवर हो जाएगा हमारा सेवेंटी फाइव एम mm का राइट सेवेंटी फाइव एम का कवर हो जाएगा। तो हम यहाँ पे सेवनटीन हंड्रेड माइनस कर देंगे बॉटम कवर और ये हमारा जो टॉप कवर रहेगा यहाँ पे, जो हमारा जो टॉप कवर रहेगा सेवेंटी फाइव एम सो वो भी हमारा सेवेंटी फाइव एम हो जाएगा। जब आप इसको माइनस कर दोगे तो ये हमारी हाइट निकल के आ जाएगी फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी एम एम ये इतनी हमारी आ, हमारी हाइट निकल के आ जाएगी। तो ये उससे हमारा निकला है one point five five metre. जो हमारी जो चौड़ाई है 1.6 मीटर, वो कैसे डिटरमाइन हुआ? सो ये हमारा हमें दिख रहा है कि इसका ब्रेथ है 1.7 मीटर राइट 1700 इसकी ब्रेथ है। सो 1700 में हम क्या करेंगे? 50 mm लेफ़्ट साइड के लिए और 50 mm राइट साइड के लिए दोनों को माइनस कर देंगे तो ये हमारा निकल जाएगा। ये देखो 1700 minus fifty minus fifty equals to sixteen hundred mm so ये हमारा 1600 एम एम इसका ब्रेथ निकल गया। सो ये हमारा चेयर का ब्रेथ भी आ गया 1600 एम एम अब जब 0.5 मीटर क्यों लिया है, हम आधा मीटर का एज अ मार्जिन लेके चलते हैं कि एक स्टेबल स्टेबल रह सके हमारा चेयर जब हम खड़ा करें अपने चेयर को राफ्ट में यहाँ प्लेस करें जब चेयर को तो ये हमारा स्टेबल रह सके, इसलिए हम इसको हाफ मीटर लेके चलते हैं ओके और या इतना तो हो गया। और फिर इसके बाद मैं आपको प्लेस करके दिखाता हूँ कैसे प्लेस करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले तो मैं अपना एल बना लूँ। एल बनाने के बाद इसको हाइट तक लेके गया, ये कॉर्नर पॉइंट तक जाएगा, फिर उसके बाद ऐसे उठा, फिर ये घुमा, फिर उसके बाद फिर ये नीचे आ जाता है। नीचे आने के बाद फिर ये हमारा फिर से एक एल हो गया। ये तो हमारा जो मैंने आपको जो एल दिखाया है, ये तो हमारा मेन बार हो गया। ये जो हम हमने जो राफ्ट में यूज़ किया है यहाँ पे ये थर्टी टू एम एम का हम लोगों ने यूज़ किया है, ठीक है। और फिर उसके बाद अर्थ फेस साइड में एक और, अब जानते ही हो टॉप बार जब प्लेस होगा, ये जब हम टॉप बार जो प्लेस करेंगे ये भी हमारा थर्टी टू एम एम का हम लोगों ने साइड पे यूज़ किया है, थर्टी टू एम एम का ये भी। अब इसका शेप कैसा है, ये इसका शेप ऐसा, आप ये देखो, बस हम लोग चले ऐसे इस तरीके से चले और फिर उसके बाद ये जाके एक यहाँ पे एक एंगल बनता है, इस तरीके से ये मुड़ता है, यहाँ पे ऐसे मुड़ता है और ये हमारा चेयर पे इस तरीके से प्लेस होगा। यहाँ पे भी चेयर के ऊपर भी क्या हम ट्वेल्व एम एम का बार प्लेस करते हैं, क्योंकि चेयर जो होता है हम लोग जिगजैग पोजीशन प्लेस करते हैं। चेयर हमेशा जिगजैग पोजीशन, अगर एक चेयर हमने यहाँ पे प्लेस किया तो दूसरा यहाँ प्लेस करेंगे, तीसरा यहाँ, चौथा यहाँ, ऐसे करके प्लेस करेंगे। हम लोगों ने total eleven numbers of chair use किया है, ग्यारह चेयर यूज़ किया हम हमने हम लोगों ने अपने साइड पे। सो जो मैं यहाँ पे बता रहा था कि अपना हॉन्च प्लेस किया मैंने और फिर उसके बाद एक एंगल बनता है यहाँ पे, इस तरीके से एक एंगल एक एंगल बनता है, ये एक एंगल ऐसे बनता है और फिर उसके बाद चेयर हमारा और आगे जाता है और फिर ये एक और ऐसे एंगल बनता है, एंगल बन के ये ऐसे झुक जाता है यहाँ पे। ये दो जो एंगल जो रहता है ये अपना वॉल लाइन पे हो सकता है या तो फिर अंदर होना चाहिए, बाहर नहीं होना चाहिए। अगर बाहर हुआ तो मतलब हमारा प्लेसिंग या, या मतलब कि हमारा बेंडिंग सही नहीं हुआ है। जो हमारा सरिया का जो बेंडिंग होगा वो जब सही तौर से होगा तो या तो हमारा ये एंगल इस लाइन पे स्ट्राइक कर देगा या तो फिर ये अंदर स्ट्राइक हो जाना चाहिए, लेकिन ये बाहर नहीं जाना चाहिए। मोस्ट प्रोबेबली ये लाइन पे स्ट्राइक करेगा।
इससे बाहर नहीं होना चाहिए। ये लाइन कौन सा, तो ये जो हमारा जो वॉल का जो स्ट्रेट लाइन आ रहा है, ये जो हमारा वॉल का जो स्ट्रेट लाइन आ रहा है ना, इसके लाइन पे स्ट्राइक करना चाहिए, इससे हमारा बाहर नहीं जाना चाहिए। अगर बाहर गया तो मतलब सरिया का बेंडिंग सही से नहीं हुआ है, प्रॉपर बेंडिंग नहीं हुआ है। ओके, सो हमारा जब हमने ऊपर से प्लेस किया तो इस तरीके से प्लेस किया और ये नीचे आ गया। ओके, और यहाँ पे हमारा चेयर जो होगा एक इस तरीके से, अब मैं आपको एक रफ स्केच और बना के दिखाता हूँ कि कैसे हम लोग जिगजैग पोजीशन प्लेस करते हैं। एक चेयर हम लोगों ने ऐसे प्लेस किया नॉर्मली, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा चेयर कहाँ प्लेस करेंगे, दूसरा चेयर ऐसे प्लेस करेंगे, इस तरह, इस तरीके से प्लेस करेंगे। ये हमारा जैसे मान लो ये वॉल है, आ, ये मान लो कि हमारा वॉल है, ठीक है, ये हमारा वॉल हो गया, ठीक है। ये हमारा सिक्सटीन हंड्रेड का चौड़ाई हो गया, ऑब्वियस है, वन पॉइंट सिक्स मीटर की ये चौड़ाई हो गई। यहाँ पे आपका बचेगा फिफ्टी एम एम, यहाँ पे आपका बचेगा ये भी फिफ्टी एम एम, ठीक है, ये भी फिफ्टी और ये भी फिफ्टी। जब इधर, जब आप इधर प्लेस कर दोगे तो ये क्या होगा, ये हंड्रेड एम एम का स्पेसिंग हो जाएगा और ये ये हो जाएगा, यहाँ पे आपका वॉल बिल्कुल सड़ जाएगा, मतलब ये वॉल से आके बिल्कुल ऐसे सड़ जाएगा, वॉल में बिल्कुल सटा हुआ हो जाएगा ये। सो ये इस तरीके से प्लेसिंग होती है। और ये हमारा स्टैंडर्ड या फिर आप कह लो कि ये हमारा यूनिवर्सल तरीक़ा इसी तरीक़े से ही प्लेस किया जाता है। इसके अलावा और कोई दूसरा तरीक़ा जो होता है वो सब गलत होता है। ये हमारा सही तरीक़ा होता है ये मेजर ब्रिज के लिए, ओनली फॉर मेजर ब्रिज। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ये सिर्फ मेजर ब्रिज के लिए है। जो आप चेयर बनाते हो रेसिडेंशियल बिल्डिंग्स में, जो भी आप, अ, सरिया जो लगाते हो छत के लिए, उसमें जो आप जो चेयर डालते हो उसमें आप कैसे ही प्लेस कर दोगे, उसमें आप आगे पीछे कहीं भी प्लेस कर दोगे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जब मेजर ब्रिज की बात आती है तो आपको इसी तरीके से प्लेस करना होगा। सो यहाँ पे आपने एक देखा कि एक बत्तीस का तो बार मैंने आपको प्लेस करके दिखाया, और फिर दूसरा बार जो हम लोगों ने साइड पे जो यूज़ किया था वो हम लोगों ने यूज़ किया था सिक्सटीन एम एम का। उसका देखो एल देखो इस तरीके से था, ये फोर हंड्रेड का एल है, एल दोनों का दोनों, दोनों का दोनों बॉटम मैश का या टॉप मैश का, दोनों का दोनों क्या हमारा फोर हंड्रेड एम एम का बनेगा उसका एल, ठीक है। एल फोर हंड्रेड का बॉटम मैश का और टॉप मैश का फोर हंड्रेड, ठीक है। फिर जब हम इसको यहाँ से ऊपर लेके चलेंगे तो यहाँ से हम ऐसे इसको ऊपर लेके चलते हैं और फिर इसके बाद ये इसके बगल में, इसके बगल में आएगा और फिर इसके बाद यहाँ पे इसमें भी एक एंगल बनेगा और फिर ये आगे बढ़ा, फिर यहाँ पे एक और एंगल बना, फिर ये ऐसे जाके यहाँ पे इस तरीके से जाके ख़त्म हो जाता है। ये वाला जो पोर्शन था जो बत्तीस का जो सरिया था उसका ये जो एंगल जो मुड़ता था तो ये वाला 500 का होता था, मतलब इसकी लेंथ 500 की होती थी। और ये जो हमने 16 एम एम का ये वाला जो 16 एम सिक्सटीन एम एम का जो बार प्लेस किया इसका 300 का एल हुआ, 300 का एंगल हुआ करता था। <clears throat> सो एक और चीज़ होती है जो कि यहाँ पे ध्यान देने वाली होती है कि मेजर ब्रिज में ना हमारा बैटर दिया हुआ रहता है। बैटर का क्या मतलब है कि जैसे ये वाली हमारी चौड़ाई थी ना जो मैंने आपको बताया था कि सेवनटीन हंड्रेड, यहाँ पे देखो मैंने लिखा था सेवनटीन हंड्रेड एम एम चौड़ाई है हमारी, यहाँ से वॉल की चौड़ाई है सेवनटीन हंड्रेड। बैटर होता है तो मतलब क्या होता है कि ऊपर जाके स्लोप होता है ये। एक साइड तो हमारा सीधा चलता है वो अर्थ फेस साइड पे, अर्थ फेस साइड पे हमारा वॉल जो होगा एकदम परपेंडिकुलरली स्ट्रेट खड़ा होता है। और जब बात आता है अदर फेस साइड का तो हमारा क्या जो वॉल होता है वो स्लोप में जाता है, ऐसे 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 धीरे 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 अंदर की तरफ होता जाएगा। जो यहाँ पे अभी जो डिस्टेंस था सेवनटीन हंड्रेड एम एम का वो जाके ऊपर क्या वन मीटर का हो जाता है, वन मीटर का। ये मैं आपको ड्राइंग में दिखा चुका हूँ, ये मैंने आपको ड्राइंग में दिखा रखा है कि नीचे सेवनटीन हंड्रेड की एम एम की स्पेसिंग थी और ऊपर जाके थाउजेंड एम एम की स्पेसिंग हो गई है।
सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है ना दोस्तों, जो यहाँ पे आपके माइंड में स्ट्राइक कर रहा होगा कि यहाँ पे आपने बता, यहाँ पे मैंने बताया फिफ्टी एम एम का, फिफ्टी एम एम का स्पेस छोड़ना होता है हम लोगों को, राइट। ये जो हम लोगों ने जो सिक्सटीन हंड्रेड एम एम जो बताया था, जैसे सेवनटीन हंड्रेड का हमारा चौड़ाई था, सिक्सटीन हंड्रेड आया था, सिक्सटीन हंड्रेड का हमने चौड़ाई निकाला था कैसे, तो seventeen hundred minus fifty minus fifty, तो ये माइनस फिफ्टी माइनस फिफ्टी क्यों किया था हम लोगों ने, क्योंकि यहाँ पे हमारा वर्टिकल खड़ा होना होता है, हमारा वर्टिकल बार ऐसे खड़ा होता है जो कि हमारा शाफ्ट में जाएगा, ये इस तरीके से वर्टिकल बार स्टैंड होता है। यहाँ पे भी ये हमारा वर्टिकल बार ऐसे खड़ा होगा, ओके। सो इसलिए क्या हमें यहाँ पे फिफ्टी एम एम छोड़ना पड़ता है। हम लोगों ने जो साइड पे जो यूज़ किया वो थर्टी टू एम एम का बार है, थर्टी टू डाया का बार है, ओके। एक तो ये इस तरीके से हो गया, एक बार खड़ा हो गया, फिर दूसरा बार खड़ा करने के लिए एक वन हंड्रेड सिक्सटी एम एम की स्पेसिंग देना था और एक और बार सिक्सटीन एम एम का वो कुछ six point five eight one metre का एक और खड़ा करना था। तो टोटली हम लोगों ने अर्थ फेस साइड में, अर्थ फेस साइड में हम लोगों ने दो बार खड़ा किया था थर्टी टू एम एम का। एक तो ये वाला हो गया थर्टी टू एम एम का और एक और हो गया थर्टी टू एम एम का। जो छोटा वाला जो सिक्स, जो छोटा वाला जो थर्टी टू एम एम जो था, जो अंदर में था, वो था हमारा six point five eight one metre का कट लेंथ था उसका। अब बाकी ये वाला तो दस ग्यारह मीटर का था। सो और इस साइड में, इस साइड में भी जो हम लोगों ने फिफ्टी एम एम का जो स्पेस छोड़ा था उसमें हम लोग क्या <clears throat> सिक्सटी, सिक्सटीन एम एम का बार हम लोग यहाँ पे इरेक्ट करते हैं और उसका भी जो एल बनना था, इसका एल हमारा थ्री हंड्रेड का था, इसका एल हमारा फाइव हंड्रेड का था। सो ये था हमारा टोटल।
ये देखें, ये जो हमारा जो राफ्ट प्लेस होने के बाद, जो हमारा I mean haunch bar place होने के बाद जो हमारा फाइनल लुक आएगा वो इस तरीके का लुक होगा। आप देख सकते हो राइट साइड में जो आपको सरिया दिख रहा है और लेफ्ट साइड में भी आपको सरिया दिख रहा है, ठीक है। ये ऊपर की तरफ प्लेस किया गया, ये प्लेस किया गया एक हाइट पे। तो ये वाला जो अभी आप सरिया देख रहे हो ये थर्टी टू एम एम का है और फिर जो अपना जो दूसरे साइड का जो सरिया था वो सिक्सटीन एम एम का है। ये थर्टी टू एम एम का सरिया हो गया, हम लोगों ने ऐसे प्लेस किया है, एक फुल कट लेंथ प्लेस किया है और एक फिर ओवरलैप प्लेस किया है, क्योंकि हमारी इसकी कटिंग लेंथ थी सेवन पॉइंट सिक्स वन वन, तो जो बचता था हम उसको ओवरलैप करके लगाया। ये जो पतला वाला सरिया देख रहे हो ये हमारा सिक्सटीन एम एम का है, इसको हमने ऑल मतलब फुल कट लेंथ प्लेस किया, इसमें कोई ओवरलैप नहीं लगाया है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि दो एंगल बना हुआ है, नीचे आप देख सकते हो कि चेयर भी रखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो जो मैंने बताया था कि एल की किस तरीके से प्लेसिंग होती है, ये आप देख सकते हो साइड बाय साइड हम लोगों ने बिल्कुल एल प्लेस किया है। बॉटम मैश का एल और टॉप मैश का एल, दोनों का एल हम लोगों ने एकदम साइड बाय साइड उसको प्लेस किया है। और फिर दूसरी चीज़ यहाँ पे आप ये देखो कि प्लेसिंग के बाद हमारा डिज़ाइन कितना खूबसूरत आ जाता है। ये देखो हमारा डिज़ाइन कितना खूबसूरत लग रहा है, वन बाय वन जो एक साथ जो प्लेस है ये एल कितना खूबसूरत लग रहा होता है ये डिज़ाइन। और फाइनली दोस्तों वो चेयर की बात, ये आप देख सकते हो कि चेयर हमारा जो सामने प्लेस किया गया है इसका एक साइड पे 0.5 मीटर की कट लेंथ और जो बेस था 0.5 मीटर की, और आप देख सकते हो कि 1.25 मीटर पे ही हम लोगों ने प्लेस किया है। मीन इसके एक अंदाजी से जिस जगह पे आपको दिख रहा है ये दो प्लेस ये चेयर प्लेस है, उसके एक अंदाजी से आप समझ सकते हो कि 1.25 मीटर की स्पेसिंग है इसमें। सो साइड पे इसी तरीके से हमारा चेयर प्लेस होता है।